हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग PROFIT & LOSS का सेकेंड डे का क्वेश्चंस लेकर आए हैं। इस क्वेश्चंस को हम लोग, अ, जीरो लेवल से लेकर आगे की ओर बढ़ रहे हैं। प्रैक्टिस के लिए भी क्वेश्चन दिए हैं। मैंने बताया था कि थोड़ा सा सीरीज लंबा होगा और इस क्योंकि हम लोग जो वीडियो बनाते हैं केवल कमज़ोर बच्चों को लेकर के चलते हैं। जो टॉपर्स हैं वो तो टॉपर्स हो ही जाएंगे, उनको तो देखने के साथ हो जाएगा। जो कमज़ोर हैं वो मेरे वीडियो को बार-बार देखें तो उनका maths सुधरने की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर कि एक आदमी एक वस्तु को बीस परसेंट लाभ पर बेचना चाहता था, लेकिन वास्तव में उसने बीस परसेंट की हानि पर बेचा। लाभ कमाने के लिए वह इसे किस कीमत पर बेचना चाहता था? चाह क्या रहा था? बीस परसेंट लाभ पर बेचना, लेकिन चार सौ अस्सी में बेचा और बीस परसेंट की हानि हो गई। तो जब भी इस टाइप से क्वेश्चन आए आप परसेंटेज मेथड पे कमांड करो। अगर दो दो लाभ परसेंट है तो तुरंत सोचो क्या दो दो प्रॉफिट परसेंट से दो दो एसपी का परसेंट बन सकता है? अगर बन सकता है तो क्वेश्चन बहुत इजी हो जाएगा। तो देखें, पहले बीस परसेंट लाभ है तो पहला एसपी एक सौ बीस परसेंट होगा कि नहीं? मैंने बताया था बीस परसेंट लाभ, चूंकि सीपी हंड्रेड परसेंट होता है, बीस परसेंट लाभ है तो ये एक सौ बीस परसेंट होगा। लेकिन ये वो चाहता था, चार सौ अस्सी में बेचा तो बीस परसेंट की हानि हुई, यानी अस्सी परसेंट बराबर चार सौ अस्सी। हमको ये लिखना है अस्सी परसेंट बराबर है रुपीज चार सौ अस्सी। एक से दूसरे लाइन में क्वेश्चन को सॉल्व करने की आदत डालो और परसेंटेज मेथड में पहले लाइन में वो लिखो जो इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। तो क्या दिया हुआ था? चार सौ अस्सी, तो परसेंटेज ये बना लिया। अब क्या वो तो क्या कर रहा है, लाभ कमाने के लिए वो इसे किस कीमत पर बेचना चाहता था? तो वह तो बीस परसेंट लाभ पर यानी एक सौ बीस परसेंट में बेचना चाहता था। देखो पहला लाइन वह लिखो जो दिया हुआ है, क्या था कि बीस परसेंट हानि पर चार सौ अस्सी में बेचा, बीस परसेंट हानि लॉस यानी अस्सी परसेंट चार सौ अस्सी, तो एक सौ ये जो चाहता था वो कितना, तो चार सौ अस्सी बटा अस्सी गुना एक सौ बीस, आठ से छः बार में सात सौ बीस, तो सात सौ बीस रुपया में वो बेचना चाहता था और तब उसे बीस परसेंट का लाभ होता। क्वेश्चन आसान है, केवल ध्यान क्या रखना है कि रुपीज वाला वैल्यू किसका है, तो उसके सामने उसी का परसेंट बना लो। चार सौ अस्सी है तो सामने में अस्सी परसेंट, अगर सीपी निकालना होता तो सौ परसेंट निकालते। दूसरा एसपी पूछ रहा है यानी बीस परसेंट लाभ के लिए पूछ रहा है तो एक सौ बीस परसेंट। आगे बढ़ते हैं।
एक वस्तु को 240 में बेचकर एक व्यक्ति को 10% की हानि होती है, वह किस कीमत पर बेचना चाहिए कि 20% का लाभ हो? क्वेश्चन सेम है, क्या है कि 240 में बेच रहा है तो 10% की हानि होती है, तो इसको भी एसपी बना लो, यानी क्या लिख सकते हो कि 90% बराबर 240, तो 120% कितना? तो क्या लिखेंगे, 240 बटा 90 गुना 120। बस आगे कैलकुलेशन आपको आता है, ये आप कर सकते हो। फिर भी देख लें, तीस तिहाई नब्बे, तीस से ये चार, तीन से ये आठ, आठ चौका बत्तीस, यानी तीन सौ बीस, यानी ऑप्शन 4। देखो परसेंटेज मेथड बहुत हेल्प कर रहा है, हम लोग को फॉर्मूला भी नहीं पता है तब भी सारे क्वेश्चंस आसानी से बन रहा है। तो आगे का हम लोग देखें ये क्वेश्चन कि एक वस्तु को 665 में बेचकर 5% की हानि हुई, 12% लाभ। सेम क्वेश्चन क्या लिखेंगे, 95% बराबर रुपीज छः सौ पैंसठ, एक सौ बारह परसेंट बराबर कितना, तो छः सौ पैंसठ बटा पंचानवे गुना एक सौ बारह। तो जिनका maths आसान, जिनको नहीं लग रहा है आसान, जिनका कठिन है, डर लगता है, उनके प्रैक्टिस के लिए भी बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने दिए हैं, तो वो टाइप को समझो और प्रैक्टिस करो, ठीक है। अगला क्वेश्चन, 1950 में बेचकर एक दुकानदार को 30% का लाभ होता है, तो डायरेक्ट लिख सकते हो 130% बराबर रुपीस उन्नीस पॉइंट फाइव जीरो। तो 40% लाभ कमाने के लिए तो 140% बराबर कितना, तो उन्नीस पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाई एक सौ तीस गुना एक सौ चालीस। अगर इसको अच्छे से पढ़ करके देखें तो सारा क्वेश्चन लगभग एक टाइप का है और इस पर प्रैक्टिस अच्छे से हम लोग करेंगे, जिससे कि कुछ टाइप्स में हम लोग सारे चैप्टर को बांट चुके हैं, उस टाइप्स का धीरे-धीरे हम लोग प्रैक्टिस करेंगे और बाद में मिक्स करेंगे। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे, थोड़ा सा बदल गया है। क्या कह रहा है क्वेश्चन कि एक टेप रिकॉर्डर को 950 में बेचने पे 5% की हानि होती है। 950 में बेच रहे हैं तो 5% की हानि है, तो 1040 में बेचने पर क्या होगा? अब सीपी वगैरह निकालने का झंझट नहीं।
कितना परसेंट पूछ रहा है लाभ होगा, तो ये पाँच परसेंट है, ये चार परसेंट है, ये साढ़े चार परसेंट है, ये नौ परसेंट है। तो जब परसेंट निकालना हो तो राइट साइड में परसेंट लिखो, जैसे रुपीज नौ सौ पचास बराबर क्या लिख सकते हो, पंचानवे परसेंट। यही एक लाइन समझना है। हम लोग ऐसे लिखते थे पंचानवे परसेंट बराबर नौ सौ पचास, कब? जब रुपीज में पूछता था तब। अब यहाँ रुपीज में नहीं परसेंटेज में पूछ रहा है, तो रुपीज नौ सौ पचास बराबर पंचानवे परसेंट, तो दस सौ चालीस बराबर कितना, तो लिखेंगे पंचानवे बट्टा नौ सौ पचास गुना दस सौ चालीस। अब बताओ ये जीरो जीरो कैंसिल, पंचानवे पंचानवे कैंसिल, एक सौ चार परसेंट, एक सौ चार परसेंट। याद करो मैंने बताया था कि देख करके प्रॉफिट परसेंट सौ से जितना ज़्यादा वो प्रॉफिट परसेंट, सौ से जितना कम वो लॉस परसेंट। यहाँ पे चार परसेंट ज़्यादा है, चार परसेंट प्रॉफिट। फिर से देखें नौ सौ पचास में बेचने पे पाँच परसेंट की हानि होती है। इससे पहले हम लोगों ने देखा पंचानवे परसेंट नौ सौ पचास। क्वेश्चन क्या कह रहा है, दस सौ चालीस में बेचने पर, ये भी रुपीज है, तो दो दो बार रुपीज का वैल्यू है और प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है। तो जब प्रॉफिट परसेंट पूछे तो प्रॉफिट परसेंट राइट साइड में लिखेंगे, लेफ्ट साइड में नौ सौ पचास बराबर पंचानवे परसेंट, तो दस सौ चालीस बराबर कितना, एक सौ चार परसेंट, और सौ से चार ज़्यादा है इसलिए चार परसेंट प्रॉफिट। अच्छे से समझ करके उसको पॉज करो और फिर नोट किया करो, फिर एक बार सोचो क्वेश्चंस को कि क्या कह रहा है। देखो पढ़ना तो जरूरी है, या तो अभी का एक साल या पूरी ज़िंदगी एक तरफ। अगर ये एक साल आप मेहनत करते हो तो पूरे ज़िंदगी एंजॉय करना होगा, और अगर पूरे ज़िंदगी कष्ट करना चाह रहे हो तो अभी एंजॉय कर लो। अभी मैं बोल रहा हूँ उसको फॉलो नहीं करो, मत पढ़ो। तो आसान कौन सा लग रहा है कि अभी एक साल मेहनत करना और पूरी ज़िंदगी एंजॉय करना। तो अच्छे से समझेंगे। अगला क्वेश्चन है ये, एक आदमी एक वस्तु को एक निश्चित कीमत पर बेचकर बीस परसेंट का लाभ कमाता है। यदि वह इसे दोगुनी कीमत पर बेचता तो लाभ का परसेंट क्या होता? सोचो कि हम लोग ये जानते हैं कि सीपी तो हंड्रेड होता है और एसपी क्या हो जाएगा, बीस परसेंट लाभ है तो एक सौ बीस। क्वेश्चन क्या कर रहा है, इसको दो गुनी कीमत पर बेच रहा है मतलब दो सौ चालीस। तो प्रॉफिट परसेंट कितना, तो दो सौ चालीस माइनस सौ यानी एक सौ चालीस परसेंट। अच्छे से देखेंगे फिर से, सीपी सौ होता है, बीस परसेंट प्रॉफिट है, 120। दो गुनी कीमत पर बेच रहा है, 120 गुना दो, 240। तो 100 से कितना ज्यादा हुआ? 140। तो एक आंसर क्लियर है। अगला देखें, दो दो एसपी रुपीज में दिया हुआ है, फिर वही परसेंटेज पूछ रहा है, तो जो पूछता है उसको किधर लिखेंगे, लेफ्ट साइड या राइट साइड? तो जो निकालना है उसको राइट साइड। तो क्या कह रहा है, 10% लाभ पर 990 रुपया में बेचा जाता है, यदि 890 में बेचा जाता तो वास्तविक लाभ या हानि परसेंट क्या होता? तो ऐसे लिख दें क्या, रुपीज 990 बराबर 90%। बस यही लाइन बोलकर मेरे साथ प्रैक्टिस करके देख लो कि अगर ये एसपी है तो परसेंटेज एसपी बना लो, ये 990 है तो ये क्या होगा, 90%। और इधर क्यों लिखा, क्योंकि वास्तविक लाभ या हानि परसेंट पूछ रहा है। अच्छा, यहाँ परसेंट नहीं पूछ रहा है, बेचा जाता तो इसमें वास्तविक लाभ या हानि क्या होती, तो भी हम लोग निकल, निकाल लेते। अब देखो, अगर ऐसे हम लोग नहीं सोचे, क्या कर रहा है, 10% के लाभ पर 990 में बेचा जाता है, तो हम लोग 90% बराबर 990 निकाल लेते हैं और 100% बराबर कितना होगा, तो 999 बटा नब्बे गुना 100, इससे ये 11 बार में कट गया, यानी सीपी आ गया 1100। सीपी कितना आया, 1100। अब कह रहा अगर 890 में बेचते, एसपी दिया हुआ है 890, तो क्या होता, तो यहाँ 0, 10 से 9 1, 10 से 8 2, 210 रुपये का लॉस होता। लेकिन ऑप्शन नहीं है, तो क्वेश्चन में कहीं कुछ गड़बड़ है। फिर से देख लो, 90% 990 तो 100% 1100। कारण यदि 890 में बेचा जाता तो वास्तविक लाभ या हानि क्या होती, तो यही होता 210। ये ऑप्शन गलत है, आंसर 210। 0 से 0, 10 से 9 1, ये 10 से 8 2।
चले अगला क्वेश्चन। एक आदमी ने 450 रुपए में एक बेडशीट खरीदी। अच्छे से देखना, 450 में बेडशीट खरीदी, इसे विक्रय मूल्य पर गणना की गई 10% के लाभ पर बेच दिया। देखो हम लोग क्या जानते हैं कि लाभ क्रय मूल्य पर होता है, सीपी पर होता है, कॉस्ट प्राइस पर होता है। इसने क्या किया, एसपी पर सोच लिया। तो एसपी पर सोचा तो यानी अगर एसपी 100 तो प्रॉफिट 10, इसने ये सोचा तो सीपी क्या हो जाएगा 90। जब एसपी 100% तो प्रॉफिट 10% और सीपी 90%। और 90% में खरीदा था तो हम लोग लिख सकते हैं कि 90% बराबर रुपीज 450। तो 100% बराबर कितना, तो 450 बटा 90 गुना 100, यानी आंसर 500। क्या कह रहा था, ध्यान देंगे, विक्रय मूल्य पर गणना की गई 10% के लाभ पर बेचा, यानी ये लाभ विक्रय मूल्य पर। तो जब एसपी पर है तो माना एसपी 100% तो प्रॉफिट 10% तो सीपी 90%। और चूंकि यह क्रय मूल्य है, लागत मूल्य खरीदा इतना में, तो 90% 450 तो 100% कितना, 100% क्या था यहाँ एसपी। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि बेडशीट का विक्रय मूल्य क्या था। क्लियर। अगला देखें, कोई वस्तु 5% हानि के बजाय 5% लाभ पर बेची जाती है। दो दो देखो, पहला एसपी क्या होगा, हानि। तो पहला एसपी हम लोग क्या लिख सकते हैं, 95%, और दूसरा एसपी क्या लिख सकते हो, तो 105%। और आद, तो आदमी किसको, वस्तु को 5 रुपया अधिक का लाभ होता, यही हटा दो तो 5 रुपया अधिक का लाभ होता, मतलब 5% हानि के बजाय 5% लाभ पर बेचता है तो 5 रुपया अधिक मिलता, मतलब अधिक मिलता विक्रय मूल्य का अंतर। अंतर हम लोग को ये बार बार यही ध्यान देना होगा, 105% से 95% घटा दो, कितना आया 10%, और ये 10% बराबर है रुपीज 5, ये दिया हुआ है। तो सीपी निकालना है, लागत मूल्य 100% कितना, तो पाँच बटा दस गुना सौ यानी 50 रुपया, यानी ऑप्शन थर्ड।
पाँच परसेंट हानि, पहला एसपी पंचानवे परसेंट, पाँच परसेंट लाभ एक सौ पाँच परसेंट, तो दोनों का अंतर कितना, पाँच दस परसेंट। पढ़ने के साथ पाँच पाँच दस परसेंट भी कर सकते थे, और ये दस परसेंट पाँच तो सौ परसेंट पचास। अगला है, एक वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेची जाती है, यदि इसे पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचा गया होता तो पैंतीस रुपया अधिक प्राप्त होता। तो दो दो परसेंटेज एसपी हम लोग को नजर आ रहा है और कह रहा है पैंतीस रुपया अधिक, यानी ये विक्रय मूल्य का अंतर है। तो परसेंटेज विक्रय मूल्य का अंतर निकाल लो, तो पहला एसपी कितना है एक सौ बीस परसेंट और दूसरा एसपी कितना है एक सौ पच्चीस परसेंट। ये लिखने की आवश्यकता नहीं है, ये पढ़ने के साथ अंतर कितना आ रहा है, तो अंतर आ रहा है ये पाँच परसेंट और ये पाँच परसेंट बराबर रुपीस पैंतीस है, तो सौ परसेंट लागत मूल्य पूछ रहा है, सौ परसेंट बराबर कितना, तो पैंतीस बटा पाँच गुना सौ, यानी आंसर कितना सात सौ। इजी लग रहा है, बहुत तेज लेके मैं नहीं चल रहा, आराम आराम से धीरे धीरे, चूंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे दो से तीन क्वेश्चन रहता है हर एक एग्जाम्स में, तो हम लोग, अ, बहुत आराम से टाइप वाइज क्वेश्चन का सिलेक्शन करके आपसे करवा रहे हैं। एक क्वेश्चन और देखते हैं हम लोग। देखो दिख रहा है वैसे ही, एक आदमी ने कुछ वस्तुएं दस परसेंट के लाभ पर बेची, उसने अपनी कुल बिक्री आय ऐसी वस्तुओं को दोबारा यानी बेच करके जो मिला उसको दस परसेंट लाभ पर बेचा और उससे जो पैसा मिला उससे फिर खरीद लिया, खरीदने में खर्च कर दी, लेकिन उस समय उसको दस परसेंट की हानि हो गई। तो पहला यहाँ रुपीज वगैरह नहीं है, तो एक फॉर्मूला हम लोग ये जानते हैं कि x plus y plus x into y by hundred percent, ये अगर दो दो एक एक्स परसेंट से बढ़ रहा है और दूसरा वाई परसेंट से बढ़ रहा है तो रिजल्ट क्या होगा, रिजल्टेंट, परिणामी इसको बोलते हैं। परसेंटेज में और भी डिटेल्स में हम लोग इसको पढ़ेंगे। तो अगर इसमें ये ध्यान देना है, बढ़ रहा है बढ़ा दो, घट रहा है तो घटा दो, मतलब साइन माइनस करो। तो पहला दस परसेंट बढ़ा था, प्लस दस माइनस दस प्लस दस गुना माइनस दस बटा सौ, ये तो कैंसिल हो गया, और ये भी माइनस एक परसेंट यानी एक परसेंट का लॉस, माइनस मतलब लॉस, यानी आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट होगा। क्लियर।
जब भी दो दो परसेंटेज है, अगर दोनों प्रॉफिट परसेंट होता तो 10 प्लस 10 प्लस 10 गुना 10 बटा सौ करते, दोनों लॉस होता तो माइनस दस माइनस दस माइनस दस गुना माइनस दस बटा सौ करते, लेकिन यहाँ एक प्लस है और एक माइनस है, तो इस ढंग से निकालेंगे। क्लियर है? एक क्वेश्चन और देखें, क्या कह रहा है, एक वस्तु 20% की हानि पर बेची जाती है जब 20% लाभ पर बेचा जाता, यानी देखो पढ़ने के साथ पहला एसपी 80% और दूसरा एसपी 20% लाभ है, यानी 120%। अंतर कितना? अंतर हो गया 40%। अंतर उल्टा मत घटाना, अंतर मतलब होता है बड़ा माइनस छोटा। कुछ लोग सोचते हैं अंतर मतलब इसमें से जिसका नाम पहले वो नहीं, जो बड़ा है उससे छोटा घटाओ, तो 40% और ये बराबर है कितना, रुपीज 60। क्योंकि देखो ये भी अंतर बतला रहा है, 60 अधिक या रहता 60 कम, तो अंतर को बता रहा है, और लागत मूल्य पूछ रहा है यानी 100% पूछ रहा है, तो क्या लिखते हैं, साठ बटा चालीस गुना सौ, बीस दूना चालीस, बीस तिया साठ, दो सौ ये पचास, यानी एक सौ पचास, यानी ऑप्शन 2। तो ऐसे आज के क्लास में हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखें, फिर अगले क्लास में और भी क्वेश्चंस को देखेंगे। Thank you.